स्वागत है आज के इस खास इंपॉर्टेंट वीडियो में। इस वक्त केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती यानी कि सीएसबीसी के द्वारा बिहार पुलिस में वनरक्षी पद के लिए यानी फॉरेस्ट गार्ड पोस्ट के लिए वैकेंसी सामने आई है, जिसका फॉर्म भराना शुरू भी हो चुका है। आज का यह वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूरे डिटेल्स में हम नोटिफिकेशन पे बात करेंगे ऑफिशियल नोटिफिकेशन के साथ, जिसमें कि आप पूरी डिटेल्स में देखेंगे इसकी सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, कौन कौन लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। और ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और ये वैकेंसी कुछ डिफरेंट भी है, क्योंकि अब तक के जितने भी लेटेस्ट बिहार पुलिस के द्वारा वैकेंसी आए हुए थे उससे इसकी सिलेक्शन प्रोसेस कुछ अलग और आसान जरूर है। फॉर्म भरने की अंतिम तारीख 4/9/2020 तक है, जो कि 21/7/2020 से फॉर्म भराना शुरू हो चुका है। यहाँ पे खास इंपॉर्टेंट नंबर ऑफ वैकेंसी की बात कर ले तो चार सौ चौरासी कुल नंबर ऑफ वैकेंसी है। शारीरिक मापदंड की बात करें तो पुरुष के लिए न्यूनतम ऊंचाई एस टी एस सी वर्ग के लिए 160 सेंटीमीटर, अन्य के लिए 165 सेंटीमीटर। न्यूनतम चेस्ट आपको उनासी सेंटीमीटर, एस सी एस टी के लिए, अन्य के लिए इक्यासी सेंटीमीटर। यहाँ पे पैदल चलने वाले खास इंपॉर्टेंट जो टेस्ट हैं जिसमें किसी प्रकार की आरक्षण नहीं है, पुरुष के लिए 4 घंटे में 25 किलोमीटर इसमें पैदल चलना है, ये टेस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे सिलेक्शन मेरिट की बात कर ले तो रिटन बेस्ड आपकी सिलेक्शन होंगी, उस पर भी पूर्ण चर्चा करेंगे, syllabus पे चर्चा करेंगे। आप वीडियो को काफ़ी इंटरेस्टिंग रूप में अंत तक जरूर देखेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो होने वाला है। यहाँ पे महिलाओं के लिए न्यूनतम ऊंचाई 155 सेंटीमीटर एस सी एस टी वर्ग के लिए, अन्य के लिए 160 सेंटीमीटर। पैदल चलने की क्षमता महिलाओं के लिए एस सी एस टी या फिर अन्य सभी के लिए 4 घंटे में 14 किलोमीटर चलना है। तो यहाँ पे नियुक्ति प्रक्रिया की बात कर ले जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको सबसे पहले लिखित परीक्षा होंगी जो कि आपको प्लस टू स्तर की होंगी, जिसमें गणित एवं सामान्य विज्ञान के प्रश्न मैट्रिकुलेशन अथवा सक्षम स्तर के होंगे। हिंदी भाषा के प्रश्न को छोड़कर अन्य सभी प्रश्नों को हिंदी और इंग्लिश माध्यम में प्रश्न होंगे। अर्थात कहने का मतलब है आपको सारे प्रश्न हिंदी और इंग्लिश भाषा में मिल जाएंगे, केवल हिंदी भाषा के प्रश्न को छोड़ के। यहाँ पे कुल नंबर ऑफ प्रश्न 100 होंगे, जिसमें प्रत्येक प्रश्न 4 अंक के होंगे, कुल 400 अंक के आपके एग्जाम होंगे, जिसमें निगेटिव मार्किंग का भी प्रावधान है। 1/3 निगेटिव मार्किंग है, यानी 3 क्वेश्चन यदि आप गलत करते हैं तो आपकी एक सही क्वेश्चन भी गलत मान ली जाएंगी। आप कोई प्रश्न छोड़ते हैं तो उसके लिए आपको कोई दंड दंडात्मक निगेटिव नहीं होगा। यहाँ पे syllabus काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मेरे ख्याल से आप इस syllabus को लिख भी लेंगे तो काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि आपकी मेरिट जो है रिटन बेस्ड।
कुल 100 प्रश्न चार भागों में दिए होंगे, जिसमें से 30 प्रश्न अंतर्राष्ट्रीय लेवल के करंट अफेयर, भारत का इतिहास और भारत राष्ट्रीय आंदोलन, भूगोल, भारतीय राजतंत्र और शासन एवं आर्थिक एवं सामाजिक विकास से संबंधित प्रश्नों पर आधारित होंगे। भाग दो में 25 प्रश्न होंगे जो कि दसवीं कक्षा स्तर के आधारभूत संख्यायन पर आधारित होंगे, जिसमें आंकड़े, निर्वाचन आंकड़े की पर्याप्तता आदि से संबंधित प्रश्नों पर आधारित होंगे। भाग तीन में 25 प्रश्न होंगे, जिसमें सामान्य विज्ञान, पर्यावरण, पारिस्थितिकी, जैविक विविधता और जलवायु परिवर्तन संबंधित सामान्य मुद्दे से संबंधित प्रश्नों पर आधारित होंगे। भाग चार में 20 प्रश्न हिंदी से रहेंगे, जो कि आपको दिए गए गद्यांशों को समझना है और जवाब भी देना। शब्द प्रयोग तथा शब्द भंडार, हिंदी व्याकरण, इस तरह के हिंदी होंगे। आपको सारे प्रश्न हिंदी एवं अंग्रेजी माध्यम में मिल जाएंगे, सिवाय आपके हिंदी के 20 प्रश्न के। प्रश्न आपको ओ एम आर सीट पे ऑफलाइन प्रश्न परीक्षा होंगे, जिसमें आपको न्यूनतम प्राप्त अंक करना है सामान्य वर्ग के लिए 40%, पिछड़े वर्ग के लिए 36.5%, पिछड़े वर्ग यानी कि अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए 34%, अनुसूचित जनजाति जनजाति वर्ग के लिए 32%। इस प्रकार से अंक प्राप्त करना है। परंतु ये ध्यान जरूर रहे, आपको वन रेशियो टू के रूप में फिजिकल टेस्ट के लिए रिजल्ट दिए जाएंगे, यानी कि कुल सीट जितने अभी हैं उसके दो गुने आपको रिजल्ट मिलेंगे फिजिकल में शामिल होने के लिए। फिजिकल टेस्ट और मेडिकल टेस्ट आपको साथ हो जाएंगे। अंतिम मेधा सूची को आप देख सकते हैं। वनरक्षी पद पर नियुक्ति हेतु चयन के लिए मेधा सूची लिखित परीक्षा में अभ्यर्थी द्वारा प्राप्त अंकों के आधार पर मेधा मेधा क्रमानुसार यानी मेरिट वाइज आरक्षण कोटिवार तैयार किए जाएंगे। वही बात है, आपको रिटर्न पे काफ़ी ज़्यादा फोकस करना है। ऑनलाइन आवेदन इसको आपको चार नौ दो हज़ार बीस से पहले फाइनली भर लेना है, जिस पे भी थोड़ी चर्चा कर लेते हैं ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से। सिंपली आपको गूगल में सर्च करना है सी एस बी सी। जैसे ही आप सर्च करेंगे आपको सर्च में एक फर्स्ट में ही ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दे दिया जाएगा, जिस पे आपको क्लिक करके इसके ऑफिशियल होम पेज पे चले आना है। होम पेज पे आने के बाद में कुछ इस तरह के इंटरफेस दिखाई देंगे, जिसमें से आपको forest डिपार्टमेंट यहाँ पे सबसे लास्ट में आप देख पा रहे होंगे, यहीं पे क्लिक कर देंगे तो forest डिपार्टमेंट से लेटेस्ट वैकेंसी आपको दिख जाएगी। यहाँ पे सबसे ऊपर ही वैकेंसी का ऑनलाइन अप्लाई फॉर यहाँ पे दिया हुआ है, सबसे ऊपर में ही आया हुआ है। आपको नेक्स्ट पेज पे ये मूव करने के लिए परमिशन मांगेगा, ओके करेंगे। ऐसे करके आप एप्लीकेशन फॉर्म वाले पेज पे आ गए हैं। यहाँ पे मात्र दो स्टेप में ही आपको फॉर्म कंप्लीट कर लेना है, यानी कि पहले स्टेप तो आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, दूसरे स्टेप स्टेप में आप उस रजिस्ट्रेशन आईडी से लॉगिन करके फॉर्म को भर लेंगे और तीसरे स्टेप में आप उसको देख लेंगे स्टेटस, बाकी आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा उसके बाद। इस तरह से आप बहुत ही आसानी से कर लेंगे। तो चलिए रजिस्ट्रेशन पे यदि हम क्लिक यहाँ पे करते हैं तो बहुत ही आसान में आपको कुछ इंस्ट्रक्शन देखने को मिलेगा। आप यदि हिंदी भाषी हैं तो आप हिंदी में या फिर इंग्लिश समझते हैं तो इंग्लिश में आप इसको आराम से पढ़ लेंगे। पूरे इंस्ट्रक्शन को आपको दिया रहेगा, क्योंकि रजिस्ट्रेशन में मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। आपको सारे निर्देश यहाँ पे दिए होंगे। यहाँ पे आपको पोस्ट को भी कुछ यहाँ पे उम्र को भी डिटेल्स में दे दिया गया है। आप यहाँ से भी कुछ नॉलेज अपने अनुसार पढ़ भी सकते हैं। तो यहाँ पे जल्दी में यहाँ पे देखिए खास इंपॉर्टेंट चीज़ जो है आपको एप्लीकेशन शुल्क यानी आवेदन शुल्क कितने लगेंगे, यहाँ पे भी आपको इसकी चर्चा की गई है। यहाँ पे पुरुष के लिए, सामान्य वर्ग के पुरुष के लिए चार सौ पचास रुपये, महिलाओं के लिए भी चार सौ पचास रुपये। यहाँ पे ईडब्ल्यूएस के लिए भी 450, महिलाओं के लिए भी 400, यानी कि आपको केवल इसमें छूट जो है एससी एसटी के लिए एक सौ बारह रुपये हैं। बाकी सारे लोगों के लिए, सारे वर्ग के लिए, पुरुष या महिलाएं, सबके लिए चार सौ पचास रुपये हैं। तो यहाँ पे फीस को भी आप देख पाएंगे। फी के बाद में आपको थोड़ा सा नीचे आके आपको घोषणा पत्र को यहाँ पे चेक कर लेना है, यानी कि कहने का मतलब आप सारे डिटेल्स को समझ गए हैं, आप इस फॉर्म को भरने लायक हैं कि नहीं, सारी डिटेल्स लिखी हुई है। यहाँ पे proceed proceed to registration and payment, देखिए आपका पेमेंट रजिस्ट्रेशन के साथ ही हो जाता है। खास इंपॉर्टेंट है, आप रजिस्ट्रेशन करेंगे वहीं पे पेमेंट आपको करना होगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा हम आपको हिंट्स दे देते हैं, जैसे कि आपको रजिस्ट्रेशन वेरी सिंपल है, आपको अपना फुल नेम इसमें भर लेना है। और फुल नेम का मतलब आपको यहाँ फर्स्ट नेम, मिडिल नेम सब कुछ करके दिया हुआ है। यहाँ पे एंटर अप्लीकेंट फुल नेम में अपना नेम सेलेक्ट करने के बाद में आपकी नेशनलिटी यानी कि आप इंडियन हैं, केवल इंडिया के लोग ही भर सकते हैं, एक ही ऑप्शन भी है। यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर सबमिट करना है, उसके बाद में आपको अपना ईमेल नंबर सबमिट कर लेना है। ईमेल आईडी सबमिट करने के बाद में आपसे ये भी पूछा गया यहाँ पे, are you domicile of Bihar state, क्या आप बिहार स्टेट से हैं, तो यस, अदरवाइज नो। यहाँ पे आपको एक और इंपॉर्टेंट है, are you an employee of Bihar government, क्या आप बिहार गवर्नमेंट की एम्प्लॉय हैं करंट में, यस हैं तो यस कीजिएगा, अन्यथा नो कर लीजिएगा। यहाँ पे आपकी जो है अप्लीकेंट रिजर्वेशन कैटेगरी, कौन से जाति से आप हैं, अपना जो भी कैटेगरी हो अपना कैटेगरी आप फिल कर लेंगे। General, E W S, E B C, B C, आप जो भी हो उसको आप यहाँ पे फिल कर लेंगे, ठीक। सेलेक्ट अप्लीकेंट जेंडर, मेल या फीमेल आप जो भी हो अपना सेलेक्ट कर लेंगे। डेट ऑफ बर्थ फाइनली आप सबमिट करने के बाद में यहाँ पे राइट साइड में प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, क्योंकि यहाँ पे क्लिक करने के बाद में देखिए यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ का ईयर मिस्टेक है इसलिए नहीं लिया। आपका जब तक पूरा फिल नहीं होगा लेगा नहीं। प्रोसीड पे अब यहाँ पे हम क्लिक करते हैं। देखिए प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद में आपका पेमेंट ऑप्शन पे अब डायरेक्ट ये मूव करेगा। आपकी पहले डिटेल्स को यहाँ पे दिखाएगा, आपने क्या क्या भरा है, सब कुछ सही भरा है या फिर नहीं भरा है। एक बार आप इसे मिला लेंगे, उसके बाद ही आप पेमेंट करेंगे, क्योंकि उसको आपका फिर से रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, कोई एडिट नहीं होगा उसमें, ठीक है। अब यहाँ पे आप इस घोषणा पत्र पे टिक कर लेंगे और टिक करने के बाद में इस कैप्चा को इसमें फिल कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे मैंने कैप्चा को भी फिल कर लिया। यहाँ पे अब सबसे नीचे में आपको दो ऑप्शन दिख जाएंगे। एक तो है आपका एडिट एप्लीकेशन डिटेल्स, यानी कि अब तक के डिटेल्स में आपको कोई गड़बड़ी दिख रही है तो आप यहाँ से एडिट करके पुनः सुधार कर सकते हैं। यहीं तक ऑप्शन ये आपके साथ रहेगा। बाकी यहाँ से अब यहाँ पे जैसे ही आप आपको सब कुछ ठीक है तो मेक पेमेंट पे अब क्लिक कर देना है। मेक पेमेंट पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे पूछेगा have you verified the details, एक बार और पूछ रहा है क्या आपने अपने डिटेल्स को वेरीफाइड कर लिया है।
तो आपको ओके कर देना है यदि सब कुछ ठीक है तो। तो यहाँ पे चलिए हम ओके कर देते हैं। ओके करने के बाद में पेमेंट पेज पे अब ये मूव करेगा। यहाँ पे आपको ऑनलाइन माध्यम से पेमेंट करने का ऑप्शन दिया रहेगा, जहाँ पे नेट बैंकिंग से यदि आप पेमेंट करते हो तो एक्स्ट्रा ग्यारह रुपये आठ पैसा, या फिर अदर बैंक से आप नेट बैंकिंग से ही करते हैं एसबीआई या फिर अदर से, उसमें चार्ज लग जाएंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे कार्ड पेमेंट पे आपको कोई भी चार्ज नहीं लगते हैं। आप स्टेट कार्ड के भी डेबिट कार्ड से पेमेंट करें तो भी जीरो रुपये, अदर बैंक के डेबिट कार्ड से तो भी जीरो रुपये, क्रेडिट कार्ड से करेंगे तो आपको तेरह रुपये चार्ज लग जाएंगे। डेबिट कार्ड पे ये फ्री है, आप आराम से डेबिट कार्ड से यहाँ पे पेमेंट करके रजिस्ट्रेशन अपना कंफर्म आप कर लेंगे। उसके बाद में आपको रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड मिल जाएंगे। अब यहाँ पे जैसे आप अपना रजिस्ट्रेशन फाइनल कर लेंगे तो यहाँ पे आप आपका एक स्टेप कंप्लीट हो गया। आपको रजिस्ट्रेशन आईडी जो पासवर्ड मिलेंगे यहाँ पे सेकंड स्टेप पे अब आपको क्लिक करके फॉर्म को भर लेना है। फॉर्म को भरने से पहले आपको यहाँ पे एंटर रजिस्ट्रेशन आईडी, आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर एंटर कर लीजिएगा, या फिर आप जो अपना मोबाइल नंबर दिए रहेंगे उससे भी आप कर सकते हैं। आपको केवल अपना मोबाइल नंबर इसमें एंटर करना है, डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है और फिर कैप्चा को आप इस फिल करेंगे और जैसे सबमिट करेंगे आपको फॉर्म ओपन दिख जाएगा। आप उस पूरे ब्लैंक फॉर्म को फिल करके सबमिट कर लेंगे। बहुत ही ईजी स्टेप में आप इस फॉर्म को भर लेंगे। आशा करते हैं वीडियो एक केवल इन्फॉर्मेशन बेस्ड था, वीडियो काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल होगा। फिर भी आपका कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा, आपकी जवाब दी जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।